अगर आप अपने स्कूटर को चार्ज करते हैं तो ओला कंपनी क्लेम करती है करती आप 18 मिनट चार्ज करते हैं तो आप 75 किलो मीटर की ड्राइबिंग कर सकते हैं 18 मिनट चार्ज करके इस हिसाब से अगर देखा जाए तो लगभग 36 मिनट में आपका जो बैटरी है वो फुल हो जाने वाला है थोड़ा सा और टाइम मतलब 40-45 मिनट लाश्ट ली यह फु तो ल Εक्क्राजबतार च Gather ऐना पड़ेगा यह नहीं देना पड़ेगा से अगर फ्री व्लीया भ इतक रहेगा और चार्जायर देना पड़ेगा तो कितना देना पड़ेगा पहां जाकर करके चार्ज कर पाएंगे 40 मिनट में आप कुछ कर सकते हैं कर इसे घुम करके आशर तो आपका स्कूटर फूरा बिल्कुल फूल हो जाएगा तो यहां पर यह दिक्कत है कि यह आप हाइपर चार्जर से चार्ज करते हैं तो क्या बैटरी पर कोई इंपक्ट आता हैं तो 6 से 6,5 घंटे का टाइम लग जाता आपको फूल करने में बैटरी को और यहां पर 40 मिनट में बैटरी फूल हो रही है मतलब कि काफी तेज स्पीड में यह चार्ज कर रहे हैं थ्री फेस पर यह काम करते हैं चार्जर जो हाइपर चार्जर इनका होता है यह थ्री फे जर के ऊपर वह सारा कुछ आपको मिल जाएगा बाकितों आपको पता हुआ कंपनी हर जगा अपने लगाने वाली है तो यह फिक्स अप नहीं है इनका जो भी पूरा नेट वर से आल उबर में लगाने वाले हैं तो इस साल के लास्ट लास्ट तक यह जितना भी प्रॉइड कराना होगा अगले साल में पूरा प्रोवाइड होगा 2022 में 2022 में पूरा लगवर लाष्ट लाष्ट तक जितना वी इनको लगाना होगा वान लेक्ष्ट टूला जो भी करना है ये करेंगे तो हर एक सीटी में लगभग हम जानते हैं तीन से पर हाइपर च्रार्जर लग करना भाएपेशले लेकिन क्या हमारे लिए चार्ज करना पर फाइदें मंत यहां तakर नात रायर क्रेंगा इसके समानिac अपेव और लिए तो मेरे हिसाब से बैटरी का जो साइकल है वो कौम जाएगा यहाँ जो आपका बैक रहाएगा उसमें दिक्ति लेकिन उसकी जो लाइफ साइकल है वो कम हो जाएगी जहां तक इसको प्रोवाइड करना चाहिए आपको काफी लंबा समय तक आपका स्कूटर का बैटरी नहीं चलेगा लेकिन 3 साल से ऊपर पार कर जाएगा क्योंकि यह 3 साल की गारंटी दे तो कोई प्राब्लम नहीं होने वाली है लेकिन अगर जहां तक आपको हो सके आप स्लो चार्जर से चार्ज करेंगा और आमनें से बैटरी चार्ज होगी तो ורड़usta से ओपर भी आपको बैटरी चास convince यहां पर इनका बैटरी क्राम है तो ने कर आ लेका नगा सकते हैं स्कूटर कि आप क्की शेवूराना पड़ता पेट्रोल Another करके आप 300-400 किलोमेटर जाएंगे और कोई गाली से 300-400 किलोमेटर नहीं जाता यह आपको सोचना चाहिए 150 किलोमेटर का लगभग यह रेंज दे देगा आपका स्कूटर 180 कंपनी क्लेम करते उतना नहीं जाएगा हाइपर मोड पर इसको चलाते हैं तो लगभग आपका जो स्कूटर का रेंज जाने वाला है वह रहेगा तो वह है लेकिन फिर भी नाइंट अगर पूरा फुली हाइपर मोड पर चलाते हैं तो आपका सव किलोमेटर भी रेंज मिलता है तो काफी बेस्ट है सव किलोमीटर में आप कहीं न कहीं अपने एक अस्थान पर पहुंच जाते हैं और वहां रुकेंगे रुकने के बाद अगर आप आधे घंटे भी स्कूटर को अपने चार्ज में लगा सकते हैं और आपको पता है लाइट हर जगह मिलते हैं ऐसा कोई जगह ने जहां अभी कि इससे में बिजली का किनेक्शन नहीं है अंग्लिभप कर तो आप कोहां पैसे चार्ज किए जाएंगे लेकिन इभी धर नहीं हम लोग के तरफ कहीं भी आप ऐसा कर सकते हैं आप न सब्सक्राइब तब पर आपका स्कोटर फिर आपने निकल सकते हैं तो यह सिस्टम में और हाइपर चार्जिंग जब हो जाएगा तो जैसे पेट्रोल पंप हर जगा मिलते हैं देखने को ऐसे हाइपर चार्जिंग मिला क्योंकि आज से 5-6 साल बाद पेट्रोल कीमत इतनी बढ़ जाएगी जब कोई चीजी नहीं मिल पेट्रोल करते रहते हैं तो लाइट भी हर जगा मिल जाती है आप कहीं भी चार्ज कर सकते हैं हाँ पेट्रोल भाई दो मिटों भराता है पैसा देते फिर आप निकल लेते हैं यहां थोड़ा आपको टाइम देना पड़ेगा लेकिन मेरे हिसाब से बैट्री ठीक है अब क अब बैट्री करें तो इसमें भरबर के मिलेंगे आपको सारा कुछ क्योंकि इसका बोटी स्पेट भी इसपेस भी आपको अलेडी की से खुलने वाला है विदाउट की से खुलने वाला की में बोला हूँ विदाउट की से खुलने वाला मुबाइल से आप खोल सकते हैं तो स्कूटर के डिस्प्ले थार्टल से खोल सकते हैं सिस्टम है अब मैं बहुत सारा कुछ यहां पर बता कहाते हैं कि की बारे में कमपनी ने क्या बताया तो कर लींगा जो करना होता है अपने करेंगे ध्यकों हलए ताकि आप अगर आपके लिये और नहीं के बारे में आठाउ Name जाले इसकाइब आप आप वहां पे अगर चार्ज कर रहे हो तो आपका 18 मिनिट्स में आप 75 किलोमेटर्स ट्राइवल कर सकते हैं यह तो आप लोगों ने दे रखा कोटेशन तो मैंने पढ़ लिए पढ़ चुका हूं उसके बाद उसके बाद कुछ वह सब इंपोमेशन बहुत बता दे रहा हूं इसका कोई कास्ट भी लगेगा या चार्ज लगेगा तो लेवो कितना फूल बैट्री करते तो कितना लगेगा वह एक्जाक्त आपको उसी टाइम बदा सलेगा अशर जब लग जाएगा अम जब चार्ज करेंगे सबीचार्ज क्या वो डिजिटल होगा सर्टी इतना चार् पर बताएंगे रहेंगे वहां पर सर्विस प्रवाइडर जैसे पेट्वल भरवारतें वैसे उच्टे लिए करेक्ट सर्करें एक इसका और जैसे हैं यह यह इन निकल जोंगा तो ऐसा तो नहीं नहीं आपको बैटरी के एफ्ट्ट जाता इस पड़ेगा इस पड़ेगा नहीं नहीं यह ऐसा कुछ नहीं इसमें कुछ दिक्कत नहीं होगा आपको तो कि प्रस्ट काफी तेस्से बताया बेकि पंदरेंटी वाइब जा सकते हैं तो चाहित कर रहा है तो इसका से समको लगता है कि यह पूल कर देगा यहां करेक्ट लेकिन हाइए इससे लिए बोल सब्सक्राइब नहीं रहता है क्या कि उसमें चार्ज होने में काफी लंबा टाइम पास चार्जर का बात नहीं है वह एक पोटेबल नॉर्मल चार्जर रहेगा आपके लिए जिससे आपको टाइम आपको इतना टाइम लएगा तो आप कहीं भी ट्रैवल जब कर रहे तो ले के ट्रैवल कर सकते हैं कोई इस्यों नहीं है और फो फाइम में सॉकेट में लग जाएगा हां करेक्ट सब्सक्राइब में आ चुका होगा यदि अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बाक्स में डिफनेटली कमेंट कर सकते हैं मैं उसके उपर हंड्रेड परसेंट वीडियो बना दूँगा आप जाकर करके उसको वाच कर लिएगा सब कुस समझ में आ जाएगा क्योंकि मेरे चैनल का नाम ह वीडियो बड़ी होती हैं लेकिन जानकारी पूरा देना होता है इसलिए बड़ी बड़ी भन जाती है तो इसके लिए आप सबसे शौरी अब मैं केवल ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो श्टार्ट करूं और चीजों को बताऊं ही न और वीडियो को सीधा खतम कर दो तो आप आप क्या चाहते हैं यह आसा चाहते कि विडियो थोड़ी सी बड़ी हो लेकिन फुल टौपिक क्लियर हो तो आप पूरा वीडियो देखे , जरूर कमेंट करेंगे आप कि मुलता हूँ नभी वीडियो में तब तक के लिए टेक़े जैहिंद पंदिर